हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, हमने कौन से चैप्टर को शुरू किया है? तो चैप्टर नंबर थ्री बी को शुरू किया है और इसमें हमारे अभी तक कितने लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं? तो फाइव लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। ये है हमारा लेक्चर नंबर सिक्स। इस लेक्चर नंबर सिक्स में हम क्या देखने वाले हैं? तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं importance of elasticity of demand, यानी जो हमने ये Elasticity of demand यहाँ पर पढ़ा, अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है वो हम फटाक से देख लेते हैं और इसके बाद आपका ये जो पूरा चैप्टर है चैप्टर नंबर थ्री बी ये कंप्लीट हो जाएगा मेरी तरफ से। ठीक है दोस्तों, तो आ जाइए हम चलते हैं और देखते हैं इसका सिग्निफिकेंस यानी कि इंपॉर्टेंस। तो देखो बच्चों, ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है Elasticity of demand, ये काफी इंपॉर्टेंस मतलब इंपॉर्टेंट होता है। किसके लिए इंपॉर्टेंट है भाई? प्रोड्यूसर्स के लिए, एंड क्योंकि ये प्रोड्यूसर्स की हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है वो हम यहाँ पे देख लेंगे, चिंता मत करो। फार्मर्स की भी हेल्प करता है, वर्कर्स की भी हेल्प करता है, एज वेल एज गवर्नमेंट के लिए भी ये काफी ज्यादा यूजफुल है। ठीक है, और सुनिएगा ध्यान से, ये जो हमारे लॉर्ड केन्स है दोस्तों, इन्होंने कंसिडर किया है, क्या कंसिडर किया है? This concept to be the most important contribution of Alfred Marshall. क्योंकि अब ये वाला जो कॉन्सेप्ट है Elasticity of demand का, वो किसने दिया था भाई, किसने एक्सप्लेन किया था? अल्फ्रेड मार्शल ने। तो केन्स ने इसको बहुत ही महत्वपूर्ण मतलब कंट्रीब्यूशन अल्फ्रेड मार्शल का माना है, राइट। इसके सिग्निफिकेंस हम देखेंगे तो पहला है यहाँ पे इंपॉर्टेंस टू अ प्रोड्यूसर, यानी प्रोड्यूसर के लिए, अ, ये कैसे, अ, इंपॉर्टेंट होता है जरा हम समझेंगे। क्योंकि देखो, बीइंग अ प्रोड्यूसर क्या करना होता है, जैसे मान लीजिए कोई प्रोड्यूसर है, कोई गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है, तो यहाँ पे सबसे मेन चीज क्या हो जाती है कि हमारे कमोडिटी के प्राइस को डिसाइड करना कि जो हमारा पर्टिकुलर प्रोडक्ट है इसका प्राइस क्या होना चाहिए। तो ये जो अ, ये जो प्राइसिंग, अ, मतलब प्राइस को डिसाइड करने वाला जो प्रोसेस है ना दोस्तों, उसमें महत्वपूर्ण रोल कौन प्ले करता है, तो वो प्ले करता है हमारा Elasticity of demand. ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो every producer has to decide the price of his product at which he has to sell it. मतलब कितने में उसको बेचना पड़ेगा ये तो पहले उसको डिसाइड करना ही पड़ेगा ना उसके प्रोडक्ट का प्राइस। तो फॉर दिस पर्पस, तो इसीलिए क्या होता है, elasticity of demand becomes important, right. अब सुनिएगा ध्यान से कैसे ये इंपॉर्टेंस होता है समझो। अगर हमने ये ऑब्जर्व किया, अगर प्रोड्यूसर ने ये मार्केट में ऑब्जर्व किया कि किसी कमोडिटी का जो प्राइस, अ, मतलब किसी कमोडिटी का जो डिमांड है ना वो कैसा है, वो रिलेटिवली इन इलास्टिक है, यानी जिसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं हो रहे हैं, यानी अगर इसके प्राइस को हम बढ़ाएँ या फिर घटाएँ तो इसकी जो डिमांड है ना उसमें ज़्यादा कुछ बदलाव आने वाला नहीं है। तो प्रोड्यूसर क्या करेगा भाई, जाहिर सी बात है उसका प्राइस वो हायर ही रखेगा, क्योंकि उसको मालूम है मैं चाहे कुछ भी कर लूँ, प्राइस ऊपर बढ़ा लूँ नीचे कर लूँ, तो भी जो, अ, डिमांड है ना वो उसमें ज़्यादा वेरिएशन मुझे देखने मिलेगा नहीं, लोग जितना खरीद रहे हैं उतना ही खरीदेंगे। तो प्रोड्यूसर यहाँ पे दिमाग लगाएगा और अपने, अपने प्रोडक्ट का प्राइस रखेगा हाई। ठीक है, तो देखिए लिखा है he will fix, uh, up a higher price and vice versa. ठीक है, अगर उसको कभी लगेगा कि किसी, uh, प्रोडक्ट का जो, demand है वो कैसा है, वो रिलेटिवली इलास्टिक है, तो फिर उसका प्राइस कंपेरेटिवली लो रखेगा, है ना, कम रखेगा, राइट। फिर यहाँ पे आप समझिएगा, the concept of elasticity of demand is also useful to monopolist to practice price discrimination. यानी कहने का मतलब क्या है, देखो मोनोपोलिस्ट यानी क्या होता है, जैसे मैं आपको एग्जांपल के हेल्प से समझाती हूँ। मान लीजिए मार्केट में बहुत सारी दुकानें हैं, दुकान ए है और ये हमारा शॉप बी है, फिर यहाँ पे शॉप सी है, इस कर, मतलब इस प्रकार से कितने दुकान है भाई, चार दुकान है, ठीक है। अब इन चारों में से एक दुकान ऐसी है, मान लेते हैं कि ये दुकान बी, ठीक है, यहाँ पर एक स्पेसिफिक टाइप का जो गुड्स है ना दोस्तों, वो यहाँ पे अवेलेबल है, जो इन इन तीनों में से कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है और वो लोगों को मान लीजिए चाहिए, ठीक है। तो अब ये जो बी दुकानदार है ना, मतलब बी दुकान वाला जो दुकानदार है वो क्या करेगा, वो यहाँ पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन प्रैक्टिस करेगा, यानी क्योंकि वो उसको पता है कि मेरे पास ये जो स्पेसिफिक गुड्स है ना वो बस मेरे पास ही है, इन लोगों के पास तो है ही नहीं, तो कस्टमर कहाँ पर आएंगे, मेरे पास ही आएंगे, यानी मैं उनसे क्या कर सकता हूँ, मन माना जो दाम है वो ले सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये बात यहाँ पर हो जाती है। तो वही दिया गया है कि मोनोपोलिस्ट के केस में जो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन है वो यहाँ पे प्रैक्टिस हो सकता है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से हेल्पफुल होता है फॉर the producer, okay. चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंस टू गवर्नमेंट। अब ये गवर्नमेंट के लिए कैसे यूजफुल होता है, आइए जरा समझते हैं। देखिए, taxation policy of the government is based on the concept of elasticity of demand, यानी कि जो गवर्नमेंट की टैक्सेशन पॉलिसी है ना दोस्तों, वो हमारा Elasticity of demand के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड होती है। आप सोचेंगे कैसे, अरे ऐसे सुनो मैं आपको बताती हूँ। देखो अब गवर्नमेंट ने ये नोटिस किया कि कुछ कमोडिटीज ऐसे हैं जिनका demand कैसा है, रिलेटिवली इन इलास्टिक है, यानी जिनके demand में ज़्यादा इधर उधर होता नहीं है, चाहे आप उसके प्राइस को बढ़ा दो या फिर कम कर दो, demand यहाँ पे बदलने वाला नहीं है। जैसे मैं आपको बहुत अच्छा एग्जांपल देती हूँ बच्चों, लीकर का, यानी कि जो वाइन होता है ना उसका, ठीक है। अब वाइन के ऊपर क्या होता है, ज़्यादा टैक्सेस सरकार लगा सकती है। क्यों लगा सकती है? क्योंकि उनको मालूम है कि मैं इसके प्राइस को बढ़ा दूँ, मतलब इसका प्राइस बढ़ बढ़ जाए या फिर घट जाए, जो भाई पीने वाला आदमी है वो तो ले करके ही जाएगा, चाहे वो सौ रुपये का मिले चाहे दस रुपये का मिले, उसको तो वो कंज्यूम करना ही है। तो इस सिचुएशन में जो सरकार है ना वो इन सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर, राइट, वो क्या लगा सकते हैं, ज्यादा टैक्स लगा सकते हैं। समझ में बात आई? तो इस प्रकार से ये गवर्नमेंट की हेल्प करता है, है कि नहीं? हाँ चलो अच्छी बात है। तो देखो यहाँ पे देखेंगे those commodities whose demand is relatively inelastic, जैसे मैंने यहाँ पे ये लिकर का आपको एग्जांपल बताया, यानी कि वाइन का, ठीक है, will be tax more because it will not affect their demand much and vice versa, ठीक है। तो ये हो गया। फिर यहाँ पे हम बात करते हैं इंपॉर्टेंस इन फैक्टर प्राइसिंग, ये समझ में आया ना गवर्नमेंट वाला, ठीक है। चलो फैक्टर प्राइसिंग में कैसे हेल्प करता है, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन आपको मालूम ही है क्या होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। लैंड का जो रिवॉर्ड है वो क्या होता है बच्चे, रेंट होता है, लेबर का क्या होता है, वेजेस होता है, और कैपिटल का इंटरेस्ट होता है, जबकि एंटरप्रेन्योर का क्या होता है बच्चे, प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो अब ये फैक्टर प्राइस में कैसे हेल्प करता है समझेंगे जरा। तो the concept of elasticity of demand is useful in determination of factor pricing. For example, example से समझो भैया, तब आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। देखो worker workers can ask for higher wages if the demand for the product produced by the Produced by them is relatively inelastic, यानी वर्कर्स लोग जिस भी कमोडिटी को प्रोड्यूस कर रहे हैं अगर उसके डिमांड है दोस्तों रिलेटिवली इन इलास्टिक, यानी अगर उसके डिमांड में ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं, बराबर, तो उस टाइम पे जो वर्कर है ना बच्चे वो डिमांड कर सकता है कि मुझे चाहिए ज़्यादा वेजेस, ठीक है। ऐसा वो कर सकता है कि मैं काम कर रहा हूँ, हम यहाँ पे काम कर रहे हैं तो हमें ज़्यादा वेजेस की वो मांग वहाँ पे कर सकता है, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आप सभी लोगों को? तो इस प्रकार से यहाँ पर जो हमारा Elasticity of demand का कॉन्सेप्ट है वो यूजफुल होता है। तो पढ़ लो इसके आगे कहा कि the factor of production for which demand is relatively inelastic can command a higher price as compared to those having elastic demand. समझ में आया? एग्जाम्पल भी हमने यहाँ पे देख लिया। ओके जी, ये समझाना, देखो क्या लिखा है, production for which demand is relatively inelastic, मतलब जिनका डिमांड कैसा है, इन इलास्टिक है, वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, हायर प्राइस जो है बच्चे वो वहाँ पे जैसे ये, ये जो, अ, वर्कर थे वो हायर वेजेस की मांग कर सकते हैं क्योंकि उनको मालूम है जो गुड्स हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो क्या है, वो रिलेटिवली इन इलास्टिक है, मतलब उसके डिमांड में कुछ चेंज होने वाला नहीं है, तो अगर उसका प्राइस बढ़ा भी दिया जाए तो भी कोई खास करके फर्क पड़ेगा नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं बच्चे importance in foreign trade. Yes everyone, foreign trade में भी ये हेल्प करता है Elasticity of demand. अच्छा कैसे, कैसे, पहले एग्जांपल देखते हैं फिर बाद में इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। देखो दोस्तों, जो हमारा ओपेक यानी कि organisation of petroleum exporting countries हैं, जो क्या करते हैं पेट्रोल, अ, पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करते हैं। अब क्योंकि उनको पता है कि पेट्रोलियम तो, अ, जो दूसरे कंट्रीज हैं वो तो खरीदेंगे ही, तो इन लोग क्या करते हैं, जो प्राइस होता है ना दोस्तों उसको बढ़ाते रहते हैं, इधर उधर करते रहते हैं, बड़े होशियार है। देखो have increase the price of oil several times, बहुत टाइम्स इन लोगों ने बढ़ाया भी है, ठीक है, मतलब ये बढ़ाते घटाते रहते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि हम ही हैं जो हैं, ठीक है, क्योंकि लोग हमसे ही खरीदेंगे जो ओपेक वाली कंट्रीज हैं, अ, जो एक्सपोर्ट करती हैं, अम, पेट्रोलियम को, right. So the concept is also useful in formulating export and import, import policy of the country, ठीक है, मतलब जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की पॉलिसी होती है उसको फॉर्मुलेट करने में भी जो Elasticity of demand का कॉन्सेप्ट है दोस्तों ये बहुत ही यूजफुल साबित होता है। तो देखेंगे इसका explanation important in foreign trade में। The concept of elasticity of demand is useful to determine terms and conditions in foreign trade and the countries exporting commodities for which demand is relatively inelastic can raise their prices. समझो ये लाइन में सब कुछ यहाँ पे आ गया। देखो the countries exporting commodities for which demand is relatively inelastic, यानी कंट्री ने नोटिस किया कि जो हम सामान एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसका जो डिमांड है ना वो है रिलेटिवली इनइलास्टिक, यानी वो चेंज होने वाला नहीं है, तो फिर ये लोग क्या करते हैं अपने प्राइस को बढ़ा देते हैं, लो भाई हमने इतना कर दिया, ठीक है। तो ये सारी चीजें होती हैं। फिर यहाँ पे हम बात करते हैं हमारे पाँचवें इंपॉर्टेंस की, which is public utilities. Yes बच्चे, पब्लिक यूटिलिटीज में ये मतलब किस प्रकार से हेल्पफुल होता है। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ, किसकी बात करूँ, सुनो ध्यान से। In case of public utilities like railways which have an elastic demand, बिल्कुल सही, इन इलास्टिक डिमांड। जैसे अगर मैं रेलवे की बात करूँ बच्चे, तो रेलवे का कुछ सब्सटीट्यूट है क्या कि रेलवे की जगह, मतलब वैसे तो है कि हम दूसरे तरीके से चले जाएँगे, लेकिन रेलवे मतलब रेलवे ही है, है ना। तो ये क्या है, रेलवे को हम, अ, मोनोपोली में भी, अ, रखते हैं। वैसे तो, अ, chapter number 5 forms of market में वहाँ पे पढ़ेंगे मोनोपोली, और वहाँ पे रेलवे का एग्जाम्पल भी देखेंगे। अभी इधर देखिएगा, अगर रेलवेज की हम बात करें, ठीक है, तो इसका जो डिमांड है ना वो क्या होता है, वो अगर देखा जाए तो इन इलास्टिक यानी कि नो चेंज। अगर इसका दाम कुछ इधर उधर होता है बच्चे तो भी उसमें नो चेंज होने वाला है, ज़्यादा चेंजेस आपको देखने मिलेंगे नहीं। तो जो गवर्नमेंट है ना वो क्या कर सकते हैं, वो यहाँ पे देखो government can either sub subsidise subsidies और nationalise them to avoid consumers exploitation. अब क्योंकि हमारे देश में हमको पता है कि जो रेलवे है ना वो किसके हाथ में है दोस्तों, सरकार के हाथ में है, ठीक है। अगर वो सरकार के हाथ में है तो क्या होगा, वो जो टिकट का दाम रखेंगे ना, जो टिकट का प्राइस रखेंगे वो क्या होगा, वो फेयर ही होगा, यानी उसमें कुछ ज़्यादा ये प्राइस का उतार चढ़ाव आपको देखने के लिए मिलेगा नहीं, ठीक है। तो गवर्नमेंट मतलब जो हमारी गवर्नमेंट है वो क्या कर सकते हैं दोस्तों, वो लोगों को छूट दे सकते हैं या फिर उसको नेशनलाइज कर सकते हैं। वैसे तो वो ऑलरेडी नेशनलाइज है, यानी कि वो गवर्नमेंट के ही तो हाथ में है ना, तो ये बात यहाँ पे बोली जा रही है। तो वो तो हमारे कंट्री में ये नेशनलाइज यानी कि गवर्नमेंट के हाथ में है, लेकिन जो दूसरे कंट्रीज हैं, ठीक है, अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग सिस्टम होता है, तो वहाँ पर रेलवे भी जो है ना दोस्तों वो प्राइवेट पर्सन के हाथों में होता है। हमारे यहाँ पे तो खैर सरकार के हाथ में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया public utilities, I hope so समझ में आ गया होगा। तो यस एवरीवन, यहाँ पर हमारा जो पूरा चैप्टर है चैप्टर नंबर थ्री बी ये होता है कंप्लीट। यस कंप्लीट हो गया। तो टोटल हमने कितने लेक्चर्स में इसको कंप्लीट किया, छह लेक्चर्स में कंप्लीट किए हैं हमने। फर्स्ट लेक्चर में क्या देखा था, आज एक बार फटाफट से बता देती हूँ, और सारे आप लेक्चर्स देख सकते हो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के। फर्स्ट लेक्चर में हमने देखा था introduction and concept of elasticity of demand. Second में हमने देखा था types of elasticity of demand. Third lecture में हमने देखा था भाई क्या देखा था, types of price elasticity of demand. फिर फोर्थ लेक्चर में हमने देखा था methods of measuring price elasticity of demand. ये लो कहाँ गया कहाँ गया, आजा आजा आजा, methods of measuring price price elasticity of demand. फिर हमने फिफ्थ लेक्चर में कवर किया था, क्या कवर किया था भैया, डिटर्मिनेंट्स, डिटर्मिनेंट्स नहीं, factors influencing the elasticity of demand. और लेक्चर नंबर सिक्स यानी कि इस लेक्चर में हमने देखा बच्चे importance of elasticity of demand. Okay, so I hope कि आपको elasticity of demand जो है वो बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो अच्छे से सारे चैप्टर्स को पढ़ो और Economics काफ़ी आसान है, अगर आप अच्छे से पढ़ोगे, ध्यान से पढ़ोगे तो बिल्कुल आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। जी हाँ, मैंने सही कहा, बहुत अच्छे आप मार्क्स ला सकते हो। बस कॉन्सेप्ट समझना है आप सभी लोगों को, और जो ग्राफ वगैरह आप बना रहे हो ना एग्जाम में भी थोड़ा अच्छे से बनाने का, प्रॉपरली लाइन खींचने का, ऐसे ऐसे, ठीक है। और जो भी चीज़ आप दिखा रहे हो थोड़ा अच्छे से दिखाओगे ना तो फुल टू फुल मार्क्स मिलेंगे, मार्क्स नहीं कटने वाले, ठीक है। और देखो हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हो तो भाई जुड़ जाओ, ये हमारा एप्लीकेशन आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, एंड ये हमारे इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पर भी आप सभी लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सब लोग अपना ध्यान रखिए बच्चों, बाय एवरीवन।